Hi friends, wellcome to my channel. देखिए दोस्तों, जब भी कोई महिला प्रेग्नेंट होती है, उनके अंदर ये जिज्ञासा होती है होने वाले बच्चे बेबी को लेकर के बेबी बॉय है या बेबी गर्ल, और ये जिज्ञासा नौ महीने तक लगी रहती है। हर महिलाओं के अंदर ये जिज्ञासा होती ही है। आज की वीडियो में गांव की दाई माँ और मेरी माँ के बताए हुए संकेत बताती हूँ। पहले नॉर्मल डिलीवरी होती थी और दाई माँ बता देती थी क्या होने वाला है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं दाई माँ के बताए गए बीस लक्षण बताऊंगी। उनमें से अगर आपके अंदर पाँच भी सही हैं तो फिर आप एक बेबी बॉय को जन्म देने वाले हैं। मेरे भी मैच होते थे ये सारे लक्षण, तो मैं वही आपसे शेयर करूंगी। तो अगर आप वीडियो में नए हैं तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले। और हमारा उद्देश्य लड़के लड़का में भेदभाव नहीं है, ये बात आप ध्यान से सुन लीजिएगा। फ्रेंड्स, हमें आपको सही जानकारी प्रोवाइड कराना है, यही हमारा उद्देश्य है। तो मैं आपको पहला लक्षण बता रही हूँ, प्रेगनेंसी कंसीव होने के बाद अगर आपके पेट के निचले हिस्से में वेट लगा रहता है, वेट ज़्यादा लगता है, बेबी राइट साइड में लेफ़्ट साइड में रहता है, तो ये भी एक संकेत होता है कि बेबी बॉय होने वाला है। फ्रेंड्स, अगला लक्षण है मूड का बदलना। जी, मूड स्विंग होना, कभी आपका मूड ख़राब हो जाता है, कभी आपका मूड अच्छा हो जाता है, या फिर आपके सिर में दर्द रहता है, अचानक से आपके सिर में दर्द होने लगता है, मूड ख़राब होने लगता है, तो ये भी लक्षण एक सटीक माना गया कि आप बेबी बॉय को जन्म देने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अक्सर महिलाओं में देखा जाता है कि चेहरे पे पिंपल आ जाते हैं। जी हाँ, चेहरे पे पिंपल आ जाते हैं। काफ़ी महिलाओं में ये सिम्टम्स भी देखा गया है कि होने वाला अगर बेबी बॉय होने वाला है तो चेहरे पे काफ़ी पिंपल हो जाते हैं, दाने आ जाते हैं। तो ये भी लक्षण 99% सही बैठा है कि होने वाला बेबी बेबी बॉय है। अगर महिला बेबी बॉय कंसीव करती हैं तो उनके कमर में दर्द बना रहता है, चलने उठने बैठने में काफ़ी उन्हें दिक्कत का सामना करना पड़ता है और खड़े होने में भी काफ़ी दिक्कत आती है। तो काफ़ी महिलाओं में ये भी सिम्टम्स देखा गया है कि होने वाला बेबी बेबी बॉय है, कमर में अगर आपके दर्द रहता है तो। अगर प्रेग्नेंट महिला के पैर ठंडे होते हैं, जी हाँ दोस्तों, अगर प्रेग्नेंट महिला के पैर ठंडे होते हैं या पसीज जाते हैं तो ये भी लड़का होने के सिम्टम्स माने जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगला संकेत है नाभि अगर आपकी पेट से बाहर आ रही है, नाभि का रंग काला हो रहा है और नाभि में इरिटेशन हो रही है, खुजली हो रही है, नाभि उभरी हुई अलग से दिख रही है, तो ये भी एक सिम्टम्स होता है कि आपके होने वाला बेबी बेबी बॉय है।
तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं पेट का आकार। जी हाँ, पेट का आकार। अगर कोई प्रेग्नेंट महिला का पेट का आकार सुराई की तरह है और टुंडे के नीचे का जो हिस्सा है वो लटका हुआ है, उभरा हुआ है, तो आप ये देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि होने वाला बेबी बेबी बॉय है। उसके अपोजिट गर्ल का जो पेट होता है, बेबी कंसीव होने वाली होती है गर्ल, तो उनका पेट चपटा होता है, गोल होता है। तो उसके अकॉर्डिंग अगर आपका पेट लटका हुआ है, नीचे की तरफ है, तो इससे भी एक सटीक लक्षण माना जाता है कि बेबी लड़का होने वाला है। कुछ महिलाओं में एक अलग लक्षण देखा जाता है, एसिडिटी होना, गैस आना, लैट्रिन का टाइट होना। जी हाँ, कुछ महिलाओं में एसिडिटी और गैस की प्रॉब्लम होती है, खट्टी डकारें आती हैं और मेरे केस में भी ये चीज़ सही मानी गई है। तो ये भी एक बेबी बॉय होने के सिम्टम्स दर्शाता है। अगला सिम्टम्स फ्रेंड्स, स्तन का काला पड़ जाना। जी हाँ फ्रेंड्स, महिलाओं का स्तन का निप्पल अधिकतर काला, डार्क काला पड़ जाता है, तो ये भी एक लड़का होने का लक्षण होता है। अगला सिम्टम्स मैं आपको बताने वाली हूँ, खान पान में बदलाव होना। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर कोई महिला बेबी कंसीव करती है, अगर उनके खाने में चेंज आ जाता है, खाने में मीठा अच्छा लगने लगता है, कोई चीज़ भी खाते हैं उन्हें मीठा ज़्यादा पसंद आता है, तो ये भी एक लक्षण माना गया है कि होने वाला बेबी बेबी बॉय है। फ्रेंड्स, मेरे केस में और मैंने काफ़ी केस में देखा है, अगर बेबी बॉय कंसीव होने वाला है तो खास ज़्यादातर महिलाएं चंचल हो जाती हैं, उनके जिस्म में फुर्ती आ जाती है, वो एक जगह नहीं टिकती हैं, वो ज़्यादातर वर्कआउट काम करती हैं, टहलती हैं और एक जगह नहीं बैठती हैं, चंचल ज़्यादा हो जाती हैं। तो ये भी एक सिम्टम्स मैंने काफ़ी महिलाओं में देखा और मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग तो ये भी एक लड़का होने का लक्षण है। अब मैं जो सिम्टम्स आपको बताने जा रही हूँ वो सिम्टम्स आपने भी काफ़ी महिलाओं में देखा होगा और मेरे भी एक्सपीरियंस, मेरे भी प्रेगनेंसी में ये हुआ है कि फेस का पतला होना। जी हाँ फ्रेंड्स, कुछ महिलाओं का फेस भरा हुआ होता है, उभरा हुआ होता है फेस, और बेबी कंसीव होने के बाद अगर आपका बेबी बॉय होने वाला है तो आपका जो चेहरा है वो पतला होने लगता है और गाल भी थोड़े से दब जाते हैं। तो ये भी सिम्टम्स बेबी बॉय होने के दर्शाता है। अगर आप खूब पानी पीने के बावजूद भी आपका यूरिन येलो कलर का आता है, ये पीले कलर का आता है, तो ये भी एक सिम्टम्स सटीक और बिल्कुल सही माना गया है कि होने वाला बेबी बेबी बॉय है। अब मैं बताने वाली हूँ आपको, जब भी कोई महिला बेबी कंसीव करने वाली होती है, उनकी प्रेगनेंसी कंफर्म होती है, तो सातवें या आठवें या सिक्स मंथ से उनकी बॉडी में रैशेज़ होने लगते हैं, एलर्जी होने लगती है और खुजली सी उनके बॉडी में होती है। तो ये भी एक सिम्टम्स सटीक माने गया है कि होने वाला बेबी बेबी बॉय है, आप अपने बेबी बॉय को जन्म देने वाली हैं। काफ़ी महिलाओं में ये लक्षण बिल्कुल सही बैठा है। तो फ्रेंड्स, बेबी बॉय होने के मैंने आपको बहुत सारे लक्षण बताए हैं जो दाई माँ और काफ़ी लोगों ने ये इस बात को की पुष्टि करी है कि होने वाले बेबी के बॉय के ये लक्षण होते हैं। अगर आपके अंदर चार पांच भी ये लक्षण हैं तो आप समझ जाएगा कि आप एक बेबी बॉय को जन्म देने वाली हैं। तो फ्रेंड्स, खुदा हाफिज़।